नवादा जिलावासियों के लिए एक राहत वाली खबर है नवादा के पहले पॉजिटिव मरीज आये खुर्शीद मुस्तफा बुद्दवार को कोविड-19 कोरोना संक्रुमर से पूरी तरह मुक्त करार दे दिये गए है सदर अस्पताल परिसर में डॉक्टरों समेट कई अधिकारियों ने 38 वर्शिय खुर्शीद मुस्तफा को संक्रमर मुक्त होने का प्रमान पत्र दिया है इतना ही नहीं अधिकारियों ने ताली बजा कर उनका होसला अव्जाई कर उन्हें घर भेश दिया है डॉक्टर ने बताया कि शुरुवात में खुर्शीद की रिपोर्ट पॉजटिव आई थी रेगन इसके बाद दो रिपोर्ट नेगेटिव आई हैं उन्हें होम कॉरिंटीन के लिए भेज दिया गया है अब उन्हें कोई दिक्कत नहीं है इसी के साथ खुर्शीद का कहना है कि मुझे बहुत खुशी हो रही है कि अब मैं पूर्ण रूप से स्वस्थ होकर वापस घर जा रहा हूँ हाला कि मुझे 14 दिन तक होम कॉरिंटीन में रहने के लिए कहा गया है खुर्शीद ने डॉक्टर और करमचारियों को भी धन्यवाद कहा और उन्होंने कहा कि डॉक्टर समय समय पर आकर जाच करते हैं और हालचाल पूछते हैं डॉक्टरों ने बीमारी के साथ साथ दिमागी परिशानी को भी काफी हद तक ठीक किया है और खुर्शीद ने सभी से कहा है कि लॉकटाउन का पालन करें और घरों से बाहर ना निकले आपको बता दे कि मुहम्मद खुर्शीद मुस्तफा नवादा नगर के कमालपुर के निवासी है और उन्हें अस्पताल से एक कोविड-19 वॉरियर का सर्टिफिकेट भी दिया गया है दो बार इनकी रिपोर्ट नेगेटिव आने के बाद ही अब डॉक्टरों ने इन्हें घर जाने दिया है मगर इसके बावजूद समय समय पर चांच कराई जाएगी नवादा से न्यूज के लिए अमन सिंह के रिपोर्ट